Hello everyone, true IAS and PCS में आप सभी का स्वागत है। अपने इस चैप्टर में एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी की डेफिनेशन को हम लोग कंटिन्यू करते हैं और प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने एक क्वेश्चन छोड़ दिया था, दो क्वेश्चन छोड़ दिए थे और उन क्वेश्चंस को एड्रेस करते हैं इस लेक्चर के अंदर। ठीक है, आराम से समझना। इस क्वेश्चन, इन दो क्वेश्चन से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आपको बोला गया है चार चीज़ें पहले आपको कंसिडर करनी है। फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस, रेस्पिरेशन का प्रोसेस, सांस लेना सांस छोड़ना, फोटोसिंथेसिस जिसे प्लांट्स अपना खाना बनाते हैं, कोई एक ऑर्गेनिक मैटर है, सड़ गया है, गल गया है, कीड़े मकोड़े उस पर रेंग रहे हैं, कुल मिलाकर उसका डिके हो रहा है, और एक वॉल्केनिक एक्शन, वॉल्केनिक एक्शन। हमें यह पूछा गया है इनमें से क्या चीज़ कार्बन डाइऑक्साइड ऐड करती है to the carbon cycle on earth. पूछा सिर्फ ये गया कि CO2 इनमें से किससे ऐड होता है in carbon cycle on earth. अब कार्बन साइकिल या कैसे भी साइकिल हो उसको साइड करो, हमें सबसे पहले ये पूछा गया कि CO2 कैसे ऐड होता है। अब वो किसी भी साइकिल के अंदर ऐड हो, लेकिन हमें कीवर्ड तो मिल गया कि वो ये पूछ रहा है इनमें से कौन सी प्रक्रिया वातावरण के अंदर धरती पर CO2 को ऐड करेगी। देखो, हमें एक चीज पता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड है, हम अगर इंसानों की अगर अपनी बात करें, हम ऑक्सीजन इनटेक करते हैं, CO2 give out करते हैं, ठीक है, राइट, यही होता है। इस CO2 को जो प्लांट्स हैं वो एब्जॉर्ब करते हैं और प्लांट बदले में क्या देते हैं, CO2 को तो कंज्यूम करते हैं, बदले में क्या देते हैं, ऑक्सीजन, राइट। यानी कि फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस का आउटकम कभी भी CO2 तो नहीं हो सकता, है कि नहीं सही बात। और वॉल्केनिक एक्शन जिससे कार्बन सूट के पार्टिकल्स लावा बॉम्ब्स की फॉर्म में पैदा होते हैं, कार्बन सूट के पार्टिकल्स लावा बॉम्ब्स की फॉर्म में जो पैदा होते हैं वो हमें पता है। यानी कि अगर हम बिल्कुल ध्यान से अगर इसे देखें, ध्यान से अगर हम इसे देखें, ऑप्शन 4 जो है वो होना चाहिए।
ऑप्शन फोर पक्का होना चाहिए। कार्बन जो होती है वो होता है, और हमें यह भी पता है कि ज्योग्राफी की डिस्कशन से कि वॉल्केनिक एक्टिविटी के अंदर सिर्फ ऐसा नहीं होता कि लावा लावा निकले जा रहा है, वो लावा जब ठंडा होता है वो काला भी होता है, और अगर लावा अगर लिक्विड फॉर्म में निकल रहा है तो उसके अंदर गैस स्टीम भी होती है, भाप भी होती है। तो प्रॉपर जो लावा जो ठंडा हो के काला जो दिख रहा है वो कार्बन है, लेकिन स्टीम है क्योंकि उसके अंदर, तो कार्बन डाइऑक्साइड तो होगा, यानी कि ऑप्शन फोर तो होना ही चाहिए। अब ऑप्शन फोर अगर होना चाहिए तो सिर्फ ऑप्शन बी मुझे ऐसा दिख रहा है जिसमें ऑप्शन फोर नहीं, तो एक तो यही एलिमिनेट हो गया, इन तीनों में से कोई होगा क्योंकि ऑप्शन फोर तो होना ही चाहिए। रेस्पिरेशन के प्रोसेस में हमें साफ तरीके से पता है हम ऑक्सीजन इंटेक करते हैं, CO2 रिलीज करते हैं, यानी कि ऑप्शन टू होना ही चाहिए। अब ऑप्शन टू अगर होना ही चाहिए तो ऑप्शन वन भी एलिमिनेट हो गया। फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में कभी भी CO2 रिलीज नहीं हो सकता, ऑप्शन वन नहीं होना चाहिए, तो वो नहीं होना चाहिए, तो इससे आ गया हमारा ऑप्शन सी। क्या ये सही है? यस सही है। Two three and four and option C is the correct answer. खैर ये तो रही एलिमिनेशन की एक टेक्निक की बात, थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन की बात करते हैं। एक्सप्लेनेशन वही है जिसके ऊपर हमने, जिसके बेसिस पर हमने एलिमिनेशन करी है। हमने अपनी एलिमिनेशन भी एक रीजनेबल लॉजिक, लॉजिकल एक्सप्लेनेशन के बेसिस पर करी। क्या? फोटोसिंथेसिस। अशप्रीत, पेड़ पौधे अपना खाना बनाते हैं, ठीक है, वो हमेशा CO2 को यूज करते हैं, CO2 को यूज करते हैं हमारी बॉडी से जो निकलती है रेस्पिरेशन प्रोसेस में, ठीक है, और बदले में वो हमें O2 देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं। रेस्पिरेशन जो है इसमें जरूर CO2 बाहर निकलता है, ठीक है। ऑर्गेनिक मैटर का डिका, डिके जो ऑर्गेनिक मैटर है इसका मुझे कोई आइडिया नहीं है, मान लो इसका मुझे कुछ भी नहीं पता कि एक अगर कोई चीज, कोई जानवर, ह्यूमन बॉडी, कोई भी एक ऑर्गेनिक फॉर्म में कोई भी मैटर है वो सड़ रहा है, गल रहा है, उसमें से बदबू आ रही है, वो बिल्कुल सड़ गया, कीड़े उस पर रेंग रहे हैं, मकोड़े रेंग रहे हैं, अगर ऐसे किसी ऑर्गेनिक मैटर का डिके हो रहा है, आई हैव नो आइडिया कि उसमें क्या CO2 रिलीज होगा कि नहीं होगा, मुझे नहीं पता। वॉल्केनिक एक्शन में पक्का होता है। लेकिन अब देखते हैं थर्ड वाले पॉइंट की एक्सप्लेनेशन। फोटोसिंथेसिस तो जो है उसके प्रोसेस में CO2 को खाया जाता है प्लांट के द्वारा कार्बन साइकिल से, और O2 रिलीज करा जाता है। बाकी सारी चीजें जो हैं वो CO2 रिलीज करती ही करती हैं एटमॉस्फेयर के अंदर, इंक्लूडिंग ह्यूमन रेस्पिरेशन या एनिमल रेस्पिरेशन। जहां तक बात है डीकम्पोजिशन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर की, एक ऑर्गेनिक मैटर का जो डीकम्पोजिशन हो रहा है, it releases CO2, it releases CO2।
आ गया हमारे सामने, हमें पहली बार पता लगा, हम जान नहीं बैठे यहाँ पर इस चीज को। कार्बन डाइऑक्साइड इससे रिलीज होता है, वेयर एज जो अनडीकम्पोज्ड ऑर्गेनिक मैटर होता है, ठीक है, decomposition of organic matter, it releases carbon dioxide, add होता है इसका मतलब कार्बन साइकिल के अंदर ऑर्गेनिक मैटर के डीकम्पोजिशन से। अगर कोई ऑर्गेनिक मैटर अच्छे से डीकम्पोज नहीं हुआ ना, यानी कि वो तो डिके तो हुआ था। अब डीकम्पोजिशन का मतलब क्या होता है? सिंपल सी definition, break down into smaller particles and smaller elements, यही होता है मतलब इसका shiny, right? Break down into smaller elements, smaller particles, ताकि और छोटा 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 होकर वो धरती के कणों में समा जाए आराम से। डेड बॉडी ऐसी तो गलती है, ऐसी तो सड़ती है, ऐसी तो सिर्फ वो कंकाल रह जाता है, पूरा शरीर जो होता है ऐसे ही तो चला जाता है। जो प्लांट हो, एनिमल हो, इंसान का कंकाल हो, या कोई भी फल फ्रूट सब्जियां या कोई पेड़ जो दफन हो गया, वो ऐसे ही तो उसकी हस्ती मिट जाती है धरती में समाते ही। अब कुछ ऑर्गेनिक मैटर ऐसे भी तो होते हैं अशप्रीत, जिनका प्रॉपर तरीके से डिकम्पोजिशन नहीं हो सकता, यानी कि वो सड़े गले मर तो गए, दफन भी कर दिए गए, लेकिन अच्छे से उनका ब्रेकडाउन नहीं हो सका। होता है कि नहीं होता ऐसा? अब ये जो अनडीकम्पोज ऑर्गेनिक मैटर होता है ना, ये मिट्टी में कार्बन ऐड कर देता है। हमसे क्या पूछा गया है, हमसे क्या पूछा गया है, इनमें से क्या चीज कार्बन डाइऑक्साइड ऐड करती है, डिके ऑफ ऑर्गेनिक मैटर। जो ऑर्गेनिक मैटर का जो डिके होता है, अगर वो अनडीकम्पोज फॉर्म में रह गया है तो यस उससे कार्बन रिलीज होगा मिट्टी के अंदर, कार्बन डाइऑक्साइड एकदम से नहीं छूटेगा, पहले कार्बन रिलीज होगा मिट्टी के अंदर। और वो किस फॉर्मेट के अंदर होगा? इनसॉल्यूबल कार्बोनेट्स की फॉर्म में। और ये इनसॉल्यूबल कार्बोनेट जो है ये कार्बन कंट्रीब्यूशन करेंगे कार्बन साइकिल में, यानी कि चाहे ऑर्गेनिक मैटर का डिकम्पोजिशन हो, ठीक है, या वो पूरी, पूरी तरीके से डिकम्पोज ना भी हो, तब भी डिकम्पोजिशन में तो बेस्ट है कि CO2 as a gas release हो जाएगी, लेकिन अनडीकम्पोजिशन में, अनडीकम्पोज जो मैटर होगा, डिकम्पोजिशन प्रोसेस पूरा नहीं हो पा रहा है, उसमें कार्बन ऐड होगा सॉइल के अंदर इनसॉल्यूबल कार्बोनेट्स की फॉर्म में, जो कि कार्बन साइकिल में मर्ज हो जाएगा। अब सवाल ये उठता है, भैया इतनी विज्ञान तो पढ़ा नहीं है, इनसॉल्यूबल कार्बोनेट्स क्या होते हैं जरा ये भी समझा दो। तो चलो बताता हूं मैं आपको, जितनी जरूरत है उतना बताता हूं मैं आपको। देखो बेसिक लेवल से अगर, वैसे तो इलेवेंथ क्लास की बात है ये, लेकिन अगर हम नाइन्थ क्लास को भी थोड़ा थोड़ा छांट लें तो थोड़ा बहुत अगर सिक्स से लेकर टेंथ तक की अगर हम केमिस्ट्री देखें तो उसमें हमें एक वर्ड देखने को मिलता है कार्बोनेट्स। सबसे बड़ी बात तो राइटर का यहाँ पर ये लिखना इनसॉल्यूबल कार्बोनेट्स, ये अपने आप में एक ट्रैप है। कैसे? क्योंकि जो कार्बोनेट्स होते हैं, कार्बोनेट्स होते हैं वो सारे के सारे इनसॉल्यूबल ही होते हैं, सिर्फ तीन को छोड़कर, सिर्फ तीन को छोड़कर। पहली बात है कि आप कहोगे कार्बोनेट्स क्या होते हैं? कार्बोनेट होता है जो डिसॉल्व्ड कार्बन डाइऑक्साइड होता है CO2, वो कार्बोनेट की फॉर्म में देखने को मिलता है हमें नेचर के अंदर। सारे के सारे कार्बोनेट्स इनसॉल्यूबल ही होते हैं, मतलब वाटर के अंदर इतने अच्छे से मिक्स नहीं हो पाते, except those of
क्या फायदा सारी सर्दियाँ तू ऐसे निकाल लेगा, इधर से उधर निकाल लेगा।
sodium, potassium
एक साथ कितना बन गया, एक साथ कितने
and ammonium. Sodium, potassium and ammonium. थोड़ा बहुत सॉल्यूबल होता है, हल्का सा, एक नाम है उसका मैग्नीशियम कार्बोनेट। मैग्नीशियम कार्बोनेट ये स्लाइटली सॉल्यूबल होता है। अब ठीक है यार, ये केमिस्ट्री हटाओ, हमारे काम की नहीं है वैसे भी, अगर मैंने आपको बता दिया थोड़ा बहुत आप देख सकते हो, लेकिन कार्बोनेट से डिजोल्व CO2 होता है। अरे ठीक है, ये तो ये विज्ञान को साइड हटाओ, I hate chemistry, I hate sciences, ठीक है। एग्जाम ही ये साइंस का नहीं है, ह्यूमैनिटीज वालों को एग्जाम है, और जो वैसे भी साइंस पढ़कर आया है वो ज़्यादा सफ़र करता है UPSC की तैयारी में। हमें ये जानना है कि कार्बोनेट्स यूज कहाँ आते हैं। कार्बोनेट्स को ना इंडस्ट्रीज में इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस की फॉर्म में यूज करा जाता है एज अ रॉ मटेरियल। क्या बनाने के लिए? ड्रग्स डेवलपमेंट, दवाइयों में कभी कभार यूज होता है उसके प्रोसेस में, इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस में, ग्लास मेकिंग फैक्ट्रीज में, पेपर मेकिंग फैक्ट्रीज में, सोप मेकिंग फैक्ट्रीज में, साबुन की फैक्ट्रीज वगैरह में यूज होता है। कार्बोनेट्स को डव वगैरह की कंपनियां बहुत यूज करती हैं, डिटर्जेंट वगैरह, रिन, सर्फ एक्सेल वगैरह यहाँ यूज होता है। बस जितनी इंफॉर्मेशन चाहिए थी UPSC के लिहाज से उससे ज़्यादा ही देती। इसके बियॉन्ड इस टॉपिक की औकात नहीं है कि हम कार्बोनेट्स में और डेप्थ में जाएं, केमिस्ट्री ऑप्शन नहीं है हमारा,
और होटल में रुकूँगा।
ठीक है। तो यानी कि इनसॉल्युबल कार्बोनेट से भी यस कार्बन फॉर्म होगा जो कि कार्बन साइकिल में कंट्रीब्यूट करेगा। वो अलग बात है कि CO2 की फॉर्म में नहीं करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्म में नहीं करेगा, गैसियस एलिमेंट की फॉर्म में नहीं करेगा। गैसियस एलिमेंट की फॉर्म में कैसे करेगा? क्योंकि वो जो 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 डिकेड मैटर है उसका पूरी तरीके से तो डिकम्पोजिशन हुआ ही नहीं, वो अनडिकम्पोज रह गया ना, तो 100% कैसे कर देगा? ये तो पॉसिबल ही नहीं है। ठीक है, इतनी बात हमें समझ में आ गई। अब देखो बचपन की कुछ यादें अगले क्वेश्चन में। Which one of the following is the process जो कि फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के अंदर इन्वॉल्व रहता है। बचपन से जो भी हमने साइंस में फोटोसिंथेसिस पढ़ा उसकी क्लैरिटी आपको इतनी नहीं मिली होगी जितने इस लेक्चर के बाद आप फोटोसिंथेसिस को अच्छी तरीके से सीख जाओगे और हमेशा के लिए लॉक कर दोगे। सबसे पहला इनमें से क्या प्रोसेस इन्वॉल्व होता है जब फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया हो रही होती है? नंबर वन, पोटेंशियल एनर्जी रिलीज होती है फ्री एनर्जी को फॉर्म करने के लिए।
यानी कि भाई मुझे ये नहीं पता ये क्या होता है और मुझे ये भी नहीं पता ये क्या होता है, मुझे नहीं पता पोटेंशियल एनर्जी फ्री एनर्जी क्या होता है, मान लो I have no idea. Free energy is converted into potential energy and stored, ठीक है, होती होगी कन्वर्ट, स्टोर हो जाती होगी। Food is oxidized to release CO2 and water, oxygen is taken and carbon dioxide and water vapour are given out. थोड़ा सा अगर लॉजिक लगाएं, आंसर को एक मिनट के लिए भूल जाओ, ऐसे कि आंसर बी वो कह रहा है, रहने दो अभी के लिए, मान लो नहीं पता, हम यहाँ पर आंसर ठीक करने नहीं आए हैं, हम यहाँ पर कुछ सीखने आए हैं। देखो हमें इतना पता है कि फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में कभी भी प्लांट ऑक्सीजन इंटेक नहीं करते हैं और कभी भी CO2 नहीं छोड़ेंगे, अपोजिट करेंगे, ऐसा CO2 लेंगे और ऑक्सीजन छोड़ेंगे। तो ये तो हो गया एलिमिनेट, ये तो वैसे भी एलिमिनेट हो गया।
आएगा पूरा आएगा थोड़ा सा आएगा।
यहां पर ये कुछ अंग्रेजी बक रहा है मुझसे, फूड इज ऑक्सीडाइज्ड, इसको छोड़ो, मुझे यहां पर कीवर्ड ये दिख रहा है कुछ चीज की ऑक्सीडाइजेशन हो रही है, मुझे नहीं पता ये क्या होता है, आई हैव नो आइडिया मान लो, लेकिन वो कह रहा है कि बदले में CO2 and water release, भाई नहीं होता। अभी नीचे वाली स्टेटमेंट भी तो बोल रही है, उसको, उसको जब मैं एलिमिनेट कर रहा तो कभी भी कैसे भी करके रिलीजिंग एलिमेंट में CO2 तो नहीं हो सकता, फोटोसिंथेसिस का काम ही नहीं है CO2 रिलीज करना, नहीं हो सकता, ये भी गया। अब कंफ्यूजन जो आती है वो इस फॉर्मेट के अंदर आती है, जब दो ऑप्शंस के अंदर, आपने अक्सर सुना होगा आजकल का पेपर लौंडे लौंडिया कंप्लेन करते हैं हम दो ऑप्शंस के बीच में फंस कर रह गए, वो इसलिए बेटा क्योंकि तुम पूरे साल करंट अफेयर ही पढ़ते रह गए। स्टैटिक सब्जेक्ट में बहुत नॉलेज चाहिए होती है। अब अब कहने को हम दो एमसीक्यू कर रहे हैं, हमें चौदह मिनट हो गए हैं अभी ये डिस्कशन करते करते, साढ़े चौदह मिनट होने जा रहे हैं।
ऐसा उत्तराखंड।
वो डिजर्व करती है उतनी यार। फोटोसिंथेसिस अगर इतने अच्छे से किसी ने समझाया होता बचपन में तो आंख बंद करके कर देता, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो करके। नहीं पता ना मुझे कि पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है और फ्री एनर्जी क्या होती है। चलो उसको जानते हैं। इसको जानने के लिए सबसे पहले बचपन की कुछ यादें, जो कि थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्लास के अंदर अलग अलग स्कूलों में जब हम लोग थे तो हमें एक वर्ड सिखाया गया था, सबसे बड़ा शब्द हुआ करता था हमारे जीवन का,
आए हैं बाहर।
फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस को समझने से पहले हम इसके एक, जब थोड़े से बड़े होते थे और ये क्लासेस में साइंस में आता रहता था, fourth class, fifth class, six class, छठी क्लास तक जाते जाते हमारे सामने एक ये फॉर्मूला पेश करा जाता था कि बच्चों इसको याद रखना, ये आपको मिड टर्म के अंदर आएगा, हमारी टीचर हमें ऐसा बोलती थी।
Six C O two plus six H two O. Photosynthesis का प्रोसेस इन दोनों को मिलाकर यूज होगा और बदले में छोड़ेगा plant C six H twelve O six glucose plus C plus six O two oxygen. ऊपर के ये केमिकल फॉर्मूले को हटाओ, नीचे देखो कार्बन डाइऑक्साइड और पानी की मदद ली जाती है, जिसकी वजह से प्लांट अपना फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस कैरी आउट करते हैं। ये gas, carbon dioxide, water, cooker, खाना क्या बनकर आया?
गर्मी बहुत लग रही है।
Glucose and oxygen.
घर आ गया कि नहीं आए?
ये प्रक्रिया है, ये जितनी देर खाना बन रहा है फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया, प्रक्रिया है। इसमें यहां पर एक जो चीज है वो बहुत मदद करती है प्लांट की खाना बनाने में
हाँ यार, आज आज सर्दी बहुत है।
कि गैस सिलेंडर बीच में खत्म ना हो जाए, तो वो काम करता है सूरज। मुझे एक बात बताओ, हम सनलाइट जो है, प्लांट को अगर सनलाइट लेनी पड़ती है या हमें भी ऑर्गेनिजम्स को भी, सनलाइट कितनी मात्रा में अवेलेबल है? कितनी मात्रा में अवेलेबल है
अच्छा वो बाइक ओला बाइक चलती होगी वहाँ पे, है ना?
बताओ? अनलिमिटेड है ना? हम जब सूरज से सोलर एनर्जी एक्सट्रैक्ट कर रहे होते हैं, बदले में हम उसे क्या देते हैं? ऑर्गेनिजम्स क्या कुछ रिलीज करते हैं बदले में सनलाइट को एब्जॉर्ब करने के बाद? बताओ,
और सुनाओ नई ताज़ी नई ताज़ी तो
क्या मैं ऐसा कह दूं इस प्रीति से ये एनर्जी का फ्री भंडार है, जितना है उतना लूट लो?
नहीं, वो क्या वो नीचे से वो है बाइक है, सूरज है ना।
अब आ जाओ वापस, जितना आए जितना मिले उतना लूट लो, यही है, यही है सूरज का नेचर, जिसको बोला जाता है फ्री एनर्जी।
नहीं है, काम नहीं है।
अगर हमें सिर्फ इतना पता है कि सूरज की जो एनर्जी है वो फ्री एनर्जी है, और फोटोसिंथेसिस का फोटोसिंथेसिस का क्वेश्चन तो ऑब्वियस ही बात है, घर के इलेक्ट्रिक बल्ब ट्यूबलाइट के बारे में तो ये पूछेगा नहीं। एक जो सिंसियर एस्पिरेंट होगा, मैं ये नहीं कह रहा कि आप फ्री एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी को जानते होगे, थर्ड और फोर्थ तो एलिमेंट हो जाएगा।
नहीं यार, चले।
एक सिंसियर एस्पिरेंट होगा तो उसको इतना तो पता होगा कि फोटोसिंथेसिस जो है उसमें सूरज की किरण का यूज होता है, किरणों का यूज होता है, which is solar energy, sunlight. अब एक बारी फोटोसिंथेसिस की डेफिनेशन जानते हैं, आ जाओ वापस,
बोल के गया था मैं अभी आ रहा हूँ। आया नहीं।
ये देखो ध्यान से समझना। फोटोसिंथेसिस एक ऐसा प्रोसेस होता है by which plants use sunlight, water and CO2।
हो गए क्या? तो मैं कहाँ से हैं आप?
Plant use water, sunlight and CO2। क्या ये यूज कर रहे हैं प्लांट? यस। लाइट यूज कर रहा है तो सनलाइट, पानी यूज कर रहा है वाटर एंड CO2 use कर रहा है, ओके।
ऑक्सीजन और एनर्जी को बनाने के लिए in the form of sugar, यानी कि ग्लूकोज। ऑक्सीजन और ग्लूकोज को बनाने के लिए ये यूज करता है plant water plus CO two plus solar energy.
ज़्यादा खाना खिला देना।
तो ये तो वैसे भी एलिमिनेट हो जाने थे। ऑक्सीजन इज टेकन, नहीं भाई, फोर्थ ऑप्शन देखो, ऑक्सीजन इज टेकन, कहां oxygen is taken? CO two is taken, CO two is taken. ऊपर वाला ऑप्शन, फूड इज ऑक्सीडाइज्ड, क्या रिलीज करने के लिए?
जुगाड़
ऑक्सीजन एलिमेंट्स के साथ कंबाइन होता है उसकी खाने बनाने की प्रक्रिया, वो ये कह रहा है CO2 और वाटर को रिलीज करने के लिए। नहीं यार, रिलीजिंग एलिमेंट तो होते ही नहीं, रिलीजिंग एलिमेंट तो हमें दिख रहा है ऑक्सीजन और energy in the form of sugar, in the form of glucose. Oxygen और ग्लूकोज रिलीज हो रहे हैं, रिलीजिंग एलिमेंट तो ये है। अब जानना है ऊपर वालों को, बाकी दो स्टेटमेंट्स को, कि क्या पोटेंशियल एनर्जी कन्वर्ट होती है फ्री एनर्जी में, फ्री एनर्जी कन्वर्ट होती है पोटेंशियल एनर्जी में। देखो कोई भी एनर्जी तो पहली बात है अर्थ पर ऐसी होती नहीं है जो कि सोलर एनर्जी बना दे।
अच्छा गुड़गांव का है।
नॉर्मल पार्लेंस में अगर हम लोग बात करें, क्या कोई भी चीज ऐसी है कि जो सूरज की किरण बना देगी? बताओ अशप्रीत, ऐसा कुछ सुना है कि धरती से सूरज की किरण बनाकर हम भेज रहे हैं सूरज को? सुना है ऐसा कुछ? छत पे खड़े होते हो क्या, मतलब एक शीशा लेकर कि सूर्यदेव आप मुझे किरण दे रहे हो, मैं भी बदले में आपको लौटाती हूँ, रुको एक घंटे मैं भी खड़े रहूंगी रोज। होता है घर में ये सिखाया पापा ने मम्मी ने ये करना? अब देखो यहां पर जो डेफिनेशन है, photosynthesis is a process used by plants and other organisms to convert light energy into chemical energy. ये याद रखना, फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के अंदर हम लोग लाइट एनर्जी को यूज करते हैं, प्लांट्स यूज करते हैं हम क्या, केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए, इसको केमिकल एनर्जी बनाने के लिए।
वहाँ तो बढ़िया
अब ये जो केमिकल एनर्जी है ना, प्लांट्स के अंदर जो सेल्स होते हैं उनकी सेलुलर रेस्पिरेशन जब होगी, उस प्रोसेस में केमिकल एनर्जी यूज करेगा प्लांट, बाद में बाद में इसको रिलीज कर देगा ऑर्गेनिजम्स की एक्टिविटीज को फ्यूल करने के लिए। ऑर्गेनिजम्स कौन है यहां पर? सूरज की एनर्जी को यूज करा, केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करा, वो गई सेल्स के पास, प्लांट के सेल्स के पास, सेलुलर रेस्पिरेशन की मदद से वो रिलीज हो जाती है बाद में एनर्जी हमारी एक्टिविटीज को फ्यूल करने के लिए।
अब मैं तुम्हें यहां पर इस कंसेप्ट को रोककर एक चीज बताता हूं। देखो नाइन्थ क्लास की अगर आप वर्क एंड एनर्जी का एक चैप्टर है नाइन्थ क्लास की साइंस में, फिजिक्स में, उसके अंदर ना एक एनर्जी समझाई जाती है, पोटेंशियल एनर्जी, और पूरा नाम उसका होता है gravitational potential energy. Potential energy का मतलब क्या होता है भाई, अगर ये ए है और ये बी है, यहां से यहां अगर इसमें कुछ भर दिया जाए ना तो उसके पास पोटेंशियल आ जाती है ए से बोरो करके, और ये भी एक प्रकार से एक एनर्जाइज्ड ऑब्जेक्ट, एक थिंग बन चुकी है जो कि किसी और चीज को, किसी और चीज के ऊपर अगर गिर जाए, पड़ जाए या अफेक्ट हो कर, अफेक्ट करने की कुल मिलाकर इसके पास कैपेबिलिटी है बी के पास।
पहले
इसने पोटेंशियल एक्वायर करी है। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी ऐसे होती है, मान लो फॉर एग्जांपल जो मैंने कुछ कुछ बुक्स में देखा एग्जांपल, वो ये है कि अगर घर पे अगर एसी ऊपर लगा हुआ है ना, आपकी दीवार पे लगेगा एसी, एसी तो आप नीचे तो डोलोगे नहीं उसको फ्लोर पे लेकर, ऊपर लगा हुआ है, वो अगर एसी जो है ना, अगर वो दीवार पर टिका हुआ है कैसे भी करके, चाहे लकड़ियों से ठोकर वो करके, उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी आ गई। क्यों? क्योंकि वो ग्रेविटी के अगेंस्ट उठ गया है। अब ये किसी की खोपड़ी पे अगर गिर गया, टांगों पे गिर गया ना, बंदे को अच्छा खासा इफेक्ट होगा। एक पत्थर जिसको एक बिल्डिंग से फेंका जा रहा है, उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी है, बिकॉज वो अगेंस्ट द ग्रेविटी जाके, अब जो ग्रेविटी की तरफ गिरेगा ना, वो कुछ ना कुछ, एक गाड़ी का नुकसान, किसी की खोपड़ी का नुकसान, कुछ ना कुछ तो वो कर सकता है। अब ये तो हो गई फिजिक्स की बात। अब नॉर्मल पार्लेंस के अंदर इसी से एसोसिएटेड एक पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हैं। यानी कि हमें इससे अशप्रीत ये समझ में आया कि पोटेंशियल एनर्जी वो चीज है कि जिसके अंदर कुछ पोटेंशियल है किसी और को रेस्ट से मोशन में लेकर जाने के लिए, जो कि मुझे एनर्जाइज करते हैं। है कि नहीं अशप्रीत? आपका पढ़ने का मन नहीं कर रहा अशप्रीत, आपका बॉयफ्रेंड शर्ट खोलकर खड़ा हो गया, ले मेरे सिक्स पैक एब्स देख, आ गई आपके अंदर पोटेंशियल एनर्जी। अब पोटेंशियल एनर्जी जो है कैसे आई, यहां पर देखो, फिर से देखो, फोटोसिंथेसिस एक ऐसा प्रोसेस है which is used by plants and other organisms, जिससे हम लाइट एनर्जी को कन्वर्ट करके केमिकल, लाइट एनर्जी को कन्वर्ट करते हैं केमिकल एनर्जी के अंदर प्लांट्स, और वो सेल्यूलर रेस्पिरेशन की मदद से बाद में रिलीज होती है एनर्जी ऑर्गेनिजम्स की एक्टिविटीज को फ्यूल करने के लिए। अब ये जो फ्यूलिंग एलिमेंट है इसका, तो ये पोटेंशियल ही तो है। हम अपनी पोटेंशियल पे इसलिए तो काम कर पा रहे हैं शाइनी, क्योंकि हमें O2 मिल रहा है।
क्योंकि हमें O2 मिल रहा है। बताओ, अगर मयूर O2 खींच लिया जाए वातावरण से, कोई कोई कितना भी ताकतवर हो, सुंदर हो, कैसा भी हो, फुल फुली एक्टिवेटेड रहता हो, क्या वो अपने फुल पोटेंशियल पर काम कर सकता है? मान लो अभी आप क्लास ले रहे हो, मैं आपको एक ऐसे कमरे के अंदर बिठा दूं ईशा, जिसके अंदर पूरा का पूरा धुआं भर रखा हो, अंधाधुंध धुआं भर रखा हो, हवन कीर्तन जैसा, और पूरा का पूरा धूप जल रही हो, सारा का सारा हवन सामग्री हो, लकड़ियां जल रही हैं, और उस कमरे के सारे दरवाजे बंद हैं, क्या आप अपने फुल पोटेंशियल पर बिना खांसे लेक्चर ले सकोगे?
आवाज़ नहीं नीचे आ रही है।
बताओ।
चलो धीरज भाई धीरज भाई अगर आना है तो आपको ले सकता हूँ मैं दो मिनट के लिए अगर आप
और यही मैं आपको अच्छे से हिल्स वगैरह पे जाकर वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स में बिठा दूं, अर्ली मॉर्निंग हो, सर्दी ना हो, गर्मी ना हो, आप आराम से वहां पर लैपटॉप लगाकर अपनी क्लास ले सकते हो। फ्रेश ऑक्सीजन का एहसास हो रहा होगा आपको।
मिलते ही आप लोग
बंद कमरे के अंदर, धुएं वाले कमरे के अंदर आपका फुल काम नहीं कर पाना, और ईस्टर्न घाट्स वेस्टर्न घाट्स के पहाड़ों पे बैठकर, हिली स्ट्रक्चर पे बैठकर वहां पर आपकी क्लास आराम से ले पाना, ये पोटेंशियल अपने अंदर कहां से आ रही है, कौन छीन रहा है उस पोटेंशियल को? जब ऑक्सीजन मात्रा कम हो रही है आपका पोटेंशियल कम हो रहा है, जब ऑक्सीजन मात्रा आपके अंदर बढ़ रही है तो आपका पोटेंशियल बढ़ रहा है। लेकिन ये क्या आपकी बॉडी क्रिएट कर रही है? नहीं, ये बाहर से आ रहा है। किसी और ने कुछ मेहनत करी, उस मेहनत को हमने बोरो करा, जिसकी वजह से हमारी पोटेंशियल क्रिएट हुई। अब आओ स्टेटमेंट वन के ऊपर। पोटेंशियल एनर्जी रिलीज होती है फ्री एनर्जी फॉर्म करने के लिए, गलत।
चलो कोई बात नहीं।
अशप्रीत समझ रहे हो इसे? ये तो कैसे भी करके फॉर्म हो ही नहीं सकती ना अशप्रीत। फ्री एनर्जी जो है it is converted into potential energy. Ashpreet, does it make sense now? सूरज की किरणें कुछ ना कुछ करके एक पोटेंशियल एनर्जी बनाने में मदद करेंगी, और वो कैसे बनेगी, ये रहा उसका पूरा का पूरा प्रोसेस आपके सामने। Light energy, chemical energy, cellular respiration की मदद से। मतलब अब देखो, कुल मिलाकर बात है, सूरज की किरण से प्लांट ने खाना बनाया, उनके खाना बनाने की वजह से उन्होंने ऑक्सीजन छोड़ दिया, ऑक्सीजन जो छोड़ दिया उसकी वजह से हमारी सांसें चल रही हैं, हमारी रूह हमारे शरीर में बैठी हुई है। ये है आम भाषा, ठीक है। और इसकी मेंटोस भाषा है ये वाली कि light energy will be converted into chemical energy, chemical energy into cellular respiration, cellular respiration जो है it will be a fuel for organisms to survive, which will work in the form of potential energy. हमें पोटेंशियल मिल गई है काम करने की, हमारे अंदर एक पोटेंशियल आ गई। ये पोटेंशियल, अच्छा एक बात बताओ, ऑक्सीजन कैसे भी इंसान अपने शरीर के अंदर क्रिएट कर सकता है? बताओ, बेसिक ज्ञान कर सकता है कैसे भी करके? बताओ मयूर, हो सकता है ऐसा? ईशा नहीं है ना?
Potential energy is released to form free energy, false. Sun की जो फ्री एनर्जी होती है वो कन्वर्ट होती है पोटेंशियल एनर्जी के अंदर, पोटेंशियल एनर्जी में फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के अंदर। फूड को, फूड का ऑक्सीडाइजेशन होता है कार्बन डाइऑक्साइड वाटर को रिलीज करने के लिए, नहीं, रिलीजिंग एलिमेंट कभी हो ही नहीं सकता CO2, हमेशा oxygen is release not carbon dioxide. अगला था oxygen is taken and CO2 and water are given out, नहीं, CO2 तो कभी निकल ही नहीं सकता, CO2 is taken, oxygen is given out. Sunlight की जो फ्री एनर्जी है वो कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर पोटेंशियल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट होती है पानी को यूज करके और CO2 को यूज करके। ऑक्सीजन फिर रिलीज होता है इस प्रक्रिया को यूज करके, ये ऑक्सीजन रिलीज हुआ और इससे हमारे अंदर एक पोटेंशियल आ जाती है काम करने की, और plus animals, humans plus animals. समझ में आया? बताओ समझ में आया? हम्म, तो इस डिस्कशन में दोस्तों फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion.